हेलो फ्रेंड्स, ratlami zayka में आपका welcome है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ठंड में खाई जाने वाली बहुत हेल्दी, पौष्टिक और टेस्टी गुड़ पाक की रेसिपी। ये मिठाई आपने अगर खा ली तो आप Gajak बाहर से लाना भूल जाएंगे। बहुत झटपट और कम समय में ये मिठाई बनकर तैयार हो जाती है। ये मिठाई मुंह में जाते ही घुल जाती है और देखिए ये कितनी सॉफ्ट बनी है। तो फ्रेंड्स, ये मैंने एक चौथाई कप धावड़े का गोंद लिया है। आप इसकी जगह कोई सा भी गोंद ले सकते हैं। और इसकी कटिंग देखिए, ये थोड़ी सी बड़ी है तो हम इसे मिक्सर में हल्का सा क्रश कर लेंगे। ये आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। तो इसे हम जार में डाल देंगे और हल्का सा क्रश कर लेंगे। इसका आपको बहुत ज़्यादा बारीक पाउडर नहीं करना है। अब कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच घी लेंगे। अब इसमें आधा कप बेसन डालेंगे और गैस की फ्लेम लो ही रखना है, क्योंकि ये बेसन है, आप अगर तेज़ कर देंगे तो बेसन जल जाएगा। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करना है, इसे छोड़ना नहीं है। अगर ये आप छोड़ देंगे तो इसमें गुठलियाँ हो जाएगी। तो ये देखिए, मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और इसे कंटिन्यू हिलाते रहेंगे। और अब इसमें हम थोड़ा सा आटा डालेंगे। ये मैंने गेहूं का आटा लिया है एक चौथाई कप, और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे कंटिन्यू हिलाना है जब तक आटा और बेसन घी ना छोड़ दे वापस, तब तक हम इसे कंटिन्यू इसी तरह से सेकते रहेंगे। ये देखिए, आटा और बेसन ने हल्का हल्का घी छोड़ना चालू कर दिया है। तो इसी तरीके से हम इसे कंटिन्यू हिलाते रहेंगे। ये देखिए, आटा और बेसन ने जितना भी घी था वो वापस छोड़ दिया है। तो इसे हम बस इतना ही रोस्ट करेंगे। अब ये मैंने दो बड़े चम्मच दूध लिया है, नॉर्मल दूध है ये, और इसमें हल्का सा येलो कलर डाला है। अगर आपके पास ऑरेंज कलर है तो आप इसकी जगह वो भी डाल सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करके इसे इस तरह से फैलाकर डालेंगे और तुरंत इसे मिक्स कर लेंगे। आपको इसमें दूध ही डालना है। दूध से क्या होगा, जो आपका गुड़ पाक है वो बहुत ही अच्छा दानेदार बनेगा। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब जो हमने गोंद को क्रश किया था मिक्सर में वो डाल देंगे और गैस की फ्लेम तेज़ कर देंगे और इसे कंटिन्यू हिलाते रहेंगे। आपको गैस की फ्लेम तेज़ ही रखना है, इससे जो गोंद है वो फूटेगा, मतलब फूलेगा। तो आपको इस तरीके से कंटिन्यू हिलाते रहना है।
अगर आप गैस की फ्लेम लो रखेंगे तो गोंद फूटेगा नहीं। तो आप इस तरीके से इसे कंटिन्यू चलाते रहें, क्योंकि इसमें बेसन है तो ये चिपकेगा। तो आप इसे कंटिन्यू हिलाते रहें और देखिए ये जो गोंद है ये धीरे धीरे फूलने लगा है। ये देखिए गोंद अच्छी तरह से पक चुका है। तो अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। आप ये सोच रहे होंगे कि हमें कैसे पता चलेगा कि गोंद अच्छी तरह से पक चुका है, तो उसके लिए भी मैं आपको एक ट्रिक दिखाती हूँ। आप चम्मच में थोड़ा सा गोंद लें, ये थोड़ा सा हम इसमें गोंद लेंगे और हाथ से इसे दबा कर देखेंगे। तो ये देखिए जैसे ही हम इसे दबाएंगे तो ये पाउडर बन रहा है, मतलब गोंद अच्छी तरह से पक चुका है। तो अब हम इसमें आधा चम्मच के करीब इलायची पाउडर डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लेंगे। इसे इस तरह से फैला देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। ये ठंडा हो रहा है तब तक ये मैंने कढ़ाई में एक कप मूंगफली के दाने लिए हैं, इसे भी हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। तो ये देखिए रोस्ट हो गए, इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और ठंडा कर लेंगे। ये मैंने आधा कप तिल ली है, इसे भी हम रोस्ट कर लेंगे, मतलब जब तक तिल चटकने लगे तब तक हमें इसे रोस्ट करना है। इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। मूंगफली के दाने ठंडे हो गए हैं तो मैं आपको मूंगफली के दाने के छिलके निकालने का आसान तरीका बताती हूँ। ये देखिए कपड़े में इस तरीके से आप लेकर इसे इस तरह से मसलें तो इसके सारे छिलके बहुत जल्दी निकल जाते हैं। ये देखिए इसके सारे छिलके निकल गए हैं। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके की छलनी लेंगे और सभी दाने इसमें डाल देंगे। दाने हम इससे छान लेंगे तो जो छिलके हैं वो अलग हो जाएंगे और दाने ऊपर रह जाएंगे। तो इसको बहुत आसान तरीका है, मूंगफली के दाने इस तरीके से आप साफ़ कर लें। ये देखिए बिल्कुल इसके दाने साफ़ हो गए हैं। अब जार में हम इसे पीस लेंगे। तो ये मूंगफली के दाने इसमें डाल देते हैं सीके हुए, और ये जो हमने तिल सेकी थी ये भी इसमें डाल देंगे। और इसे हमें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, दरदरा पीसना है। तो ये देखिए आपको इस तरीके से पीसना है और इसका बारीक पाउडर आपको नहीं करना है। तो देखिए ये भी ठंडा हो गया है। तो चम्मच से हम इसे इस तरीके से दबा देंगे ताकि जो बड़ा गोंद है वो भी बारीक हो जाए। अब से हम उसी कढ़ाई में आधा चम्मच घी लेंगे।
जैसे ही घी पिघल जाएगा, हम इसमें दो कप गुड़ डालेंगे और गैस की फ्लेम लो रखना है और इसे कंटिन्यू हम हिलाते रहेंगे। अगर आप गैस की फ्लेम तेज़ कर देंगे तो गुड़ जलने लगेगा और जो आपका गुड़ पाक है उसका टेस्ट भी चेंज हो जाएगा। और एक चीज़ आपको और ध्यान रखनी है कि आप चाकू से गुड़ को इस तरीके से बारीक कर ले तो ये जल्दी से पिघल जाएगा। तो ये देखिए पिघलने लगा है गुड़ और ये पूरी तरह से गुड़ पिघल गया है। तो आपको गैस की फ्लेम लो ही रखना है। जैसे ही गुड़ अच्छी तरह से पिघल जाए तो हम इसमें जो हमने गोंद फ्राई किया था वो वाला मिक्सचर इसमें डाल देंगे। अब हम इसे जल्दी से मिक्स कर लेंगे क्योंकि गुड़ गाढ़ा होने लगता है और गैस की फ्लेम आपको लो ही रखना है। देखिए ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है तो अब हम इसमें तीन चम्मच पानी डालेंगे। ये मैंने नाश्ते की तीन चम्मच पानी लिया है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें जो हमने मूंगफली के दाने और तिल्ली का पाउडर बनाया था वो डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए फिर से ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है तो हम इसमें दो चम्मच और पानी डाल देते हैं। इसमें पानी आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, आवश्यकता अनुसार ही डालना है। तो इसे मिक्स कर लेते हैं। देखिए इसका टेक्सचर इस तरीके से होना चाहिए और इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि ज़्यादा पकाने से जो गुड़ है उसमें चीठापन आ जाएगा। तो अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। थाली में मैंने पहले से ही घी लगा कर रखा था और इसे हम तुरंत थाली में डाल देंगे। आपको बिल्कुल भी देर नहीं करना है क्योंकि ये गुड़ है तो ये तुरंत जम जाता है। तो आप जल्दी से इसे थाली में निकाल लें और हम इसे स्पैचुला की मदद से इस तरीके से फैला देंगे। आपको इसे जितना मोटा बनाना है उतना मोटा आप बना सकते हैं। तो मैं इसे न ज़्यादा पतला न ज़्यादा मोटा बना रही हूँ। देखिए इस तरीके से मैंने इसे जमा दिया है और तुरंत हम इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल देंगे। तो ये मैंने पिस्ता की कतरन डाली है और थोड़ी सी हम इसमें बादाम की कतरन भी डाल देंगे। इसे ड्राई फ्रूट्स डालने से जो हमारा गुड़ पाक है वो दिखने में भी बहुत सुंदर लगेगा। और स्पैचुला से हम इसे इस तरीके से हल्का हल्का सा दबा देंगे ताकि जितने भी ड्राई फ्रूट्स है वो सब इसमें चिपक जाए।
तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। I am sure कि आपके घर में सभी मेंबर्स को ये मिठाई बहुत पसंद आएगी। अब इसे हम एक घंटा ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए, गुड़ पाक अच्छी तरह से सेट हो गया है और हाथ में ये बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। ये देखिए। तो अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। आप इसे अपने मनचाहे शेप में भी काट सकते हैं। तो मैं इसे मीडियम साइज़ में काट रही हूँ। और देखिए ये कितनी आसानी से ये कट रही है, मतलब कितनी खस्ता बनी है, कितनी सॉफ्ट बनी है ये। तो मैं आपको एक पीस निकाल के भी दिखाती हूँ कि ये कितनी सॉफ्ट, कितनी खस्ता बनी है। ये देखिए, आप इसे जैसे ही खाएंगे ये आपके मुंह में घुल जाएगी। ये देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है एकदम।